जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, नवरात्रि के किसी भी एक दिन अगर आप सात लौंग का ये उपाय कर लेते हैं तो यकीन मानिए जीवन की जितनी भी परेशानी चल रही है वो अवश्य ही दूर होंगी। दोस्तों, माता रानी को लौंग अति प्रिय है। नवरात्रि के दिनों में अगर आप लौंग का उपाय करते हैं तो इससे जीवन में संतान सुख, रोग मुक्ति, धन प्राप्ति, यानी जो भी परेशानी आपके जीवन में चल रही है, चाहे आपका व्यापार नहीं चल रहा, नौकरी में दिक्कत आ रही है, विवाह में दिक्कत आ रही है, या फिर ग्रह कलेश बहुत ज़्यादा रहता है, या संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही, किसी भी वजह से अगर आपके जीवन में कोई परेशानी चल रही है तो नवरात्रि के दिनों में ये सात लौंग का उपाय आप अवश्य करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें इस तरह की वीडियो को पाने के लिए। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, इस उपाय को आप नवरात्रि के किसी भी दिन कर सकते हैं। इसको आप एक दिन, दो दिन, तीन दिन, आपकी इच्छा है, आप कितने भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, इस उपाय को अगर आप मंदिर में जाकर करते हैं तो सर्वोत्तम है, नहीं तो आप घर में भी इस उपाय को कर सकते हैं। देखिए, माता रानी की आरती के समय पर आपको ये उपाय करना है। आप मंदिर में जाकर कर सकते हैं, नहीं तो अपने घर में अगर आपने माता रानी की चौकी मतलब बिठा रखी है तो वहाँ पर भी माता रानी के सामने मतलब फोटो के सामने आप कर सकते हैं। दोस्तों, माता रानी की देखिए आरती में कपूर का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। आपको माता रानी की आरती कपूर से करनी है और उसमें आपको दो फूलदार लौंग, इस बात का ध्यान रखें कि जो लौंग ले रहे हैं वो टूटी फूटी ना हो और फूलदार होनी चाहिए। दो लौंग के जोड़े कपूर में डालकर आपको माता रानी की आरती करनी है और माता रानी के सामने अपनी जो भी परेशानी चल रही है उसके लिए प्रार्थना अवश्य करें। अगर आपके जीवन में मतलब आर्थिक समस्याएं चल रही हैं, दरिद्रता का वास हो रहा है, यानी घर में धन की बरकत नहीं होती है, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, दूसरा उपाय भी बहुत ही सरल है, बहुत ही अचूक है। इसको आप किसी भी मनोकामना के लिए कर सकते हैं। विशेष रूप से जिन बहनों को देखिए संतान सुख नहीं मिल पा रहा या किसी भी वजह से आपकी डॉक्टरी रिपोर्ट बिल्कुल ठीक है लेकिन फिर भी आपको संतान सुख नहीं मिल पा रहा, तो आप इस उपाय को जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय को अगर आप शनिवार और मंगलवार के दिन, किसी भी दिन, आपको एक दिन करना है, आप किसी भी दिन कर सकते हैं, नहीं तो आप दोनों दिन कर सकते हैं, या फिर नवरात्रि के सप्तमी, अष्टमी या नवमी, इन तीनों में से किसी भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को देखिए आप हनुमान जी के मंदिर में जाकर करना है। आपको मतलब जहाँ पर हनुमान जी पर चोला चढ़ाया जाता है, मतलब वहाँ पर जाना है, मंदिर में जाकर इस उपाय को करना है। इस उपाय को करने के लिए आपको देखिए एक मिट्टी का दीपक लेना है और दो लंबी बाती लेनी है। आपको दो लंबी बातियां लेनी है और उससे आपको दीपक पर चौमुखा मतलब दीपक बना लेना है। आपको देखिए चार दीपक मतलब बत्तियां नहीं लगानी है, आपको दो बत्तियों से ही चौमुखा दीपक बना लेना है, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। दोस्तों उसके अंदर आपको मतलब तेल डालना है, तेल का दीपक आपको तैयार कर लेना है और आपको सात फूलदार लौंग लेनी है। लौंग बिल्कुल साबुत होनी चाहिए, बिल्कुल भी टूटी फूटी ना हो। और उस दीपक के अंदर आपको वो फूलदार लौंग डाल देनी है और हनुमान जी के सामने उस दीपक को प्रज्वलित करके, देखिए जब दीपक आप रख रहे हैं हनुमान जी के मतलब सामने, तो या तो आप स्टील की प्लेट रख लें या फिर कोई भी लाल कपड़ा दीपक के नीचे आपको रखना है। आप नहीं तो मतलब स्टील की प्लेट भी रख सकते हैं। और दीपक को प्रज्वलित करें और हनुमान जी के सामने आपको देखिए सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। दोस्तों ये बहुत ही चमत्कारी मतलब उपाय है, इसको जरूर करें। बस इस बात का ध्यान रखें कि आपको एक बार हनुमान चालीसा का पाठ नहीं करना है, आपको सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है और उसी दीपक से हनुमान जी की आरती करनी है और जो भी आपकी इच्छा है उसको बोल देना है। और हनुमान जी के चरणों का जो सिंदूर होता है वो अपने मस्तक पर, अपने गले पर अवश्य लगाएं और थोड़ा सा सिंदूर आप घर लेकर आए और उससे अपने घर के मेन दरवाजे पर स्वास्तिक बना दें। अगर आपके घर में धन की कमी होती है तो आप अपनी तिजोरी पर भी उससे स्वास्तिक बना दें। दोस्तों ये किसी भी उपाय मतलब किसी भी परेशानी के लिए और किसी भी इच्छा के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। अगर आपको संतान सुख नहीं मिल पा रहा तो देखिए उसका कारण मंगल माना जाता है। शनि और मंगल के कारण अगर आपके जीवन में परेशानियां चल रही है तो आप इस उपाय को जरूर करें, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। आप इस उपाय को शनिवार और मंगलवार के दिन या नवरात्रि के सप्तमी, अष्टमी, नवमी के दिन हनुमान जी के सामने जरूर करें। तीसरा उपाय है दोस्तों, अगर आपके घर में हारी बीमारी लगी रहती है, यानी कोई ना कोई घर में परेशानी लगी रहती है, कोई ना कोई बीमार पड़ता रहता है, तो आपको इस उपाय को करना है। इस उपाय को आपको देखिए सूर्यास्त के बाद करना है। आप एक दीपक तैयार कर लें, एक मिट्टी का दीपक ले लें और आपको मतलब घी या तेल किसी का भी आप मतलब यूज़ कर सकते हैं। आपको लंबी बाती का मतलब लंबी बाती लेनी है और घी या तेल का दीपक तैयार कर लेना है और उसमें आपको देखिए तीन फूलदार लौंग उस दीपक के अंदर आपको डाल देना है और इस दीपक को आपको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर आपको लगता है कि मतलब हमारे घर में नेगेटिविटी है, नकारात्मक ऊर्जा है, या जिस स्थान पर आपको बैठने का मन नहीं करता, यानी अपने घर का ऐसा स्थान आपको दीपक जलाना है जहाँ पर आपको जाने का मन नहीं करता, वहाँ पर आपको थोड़ी सी बेचैनी होती है। आपको देखिए उस कमरे में जलाना है जहाँ पर आपको ज़्यादा नेगेटिविटी लगती है, जहाँ पर आपको जाना अच्छा नहीं लगता, बैठना अच्छा नहीं लगता। मतलब देखिए घर का कोई भी एक ऐसा कोना होता ही है जहाँ पर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है, हमारा मन नहीं लगता, अशांति सी बनी रहती है, तो वहाँ पर आपको इस दीपक को जला देना है। देखना आपके घर से जितनी भी परेशानी है वो अवश्य ही दूर हो जाएंगी। इस उपाय को नवरात्रि के किसी भी दिन आप कर सकते हैं।
चौथा उपाय भी बहुत ही सरल और अचूक उपाय है दोस्तों। इस उपाय को भी आपको सूर्यास्त के बाद ही करना है। इस उपाय को करने से आपकी आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। अगर घर में बहुत ज़्यादा ग्रह क्लेश रहता है, मन मुटाव रहता है, कोई भी कार्य में अगर आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आप इस उपाय को अवश्य करें। ये धन वृद्धि के लिए, नौकरी व्यापार में वृद्धि के लिए, मतलब आपके जीवन में जो भी कठिनाइयाँ आ रही हैं, मतलब आपकी सफलता में जो दिक्कत आ रही है, रुकावट आ रही है या विवाह में आपकी रुकावट आ रही है, तो आप इस उपाय को जरूर करें। दोस्तों आपको एक प्लेट लेना है, उसके ऊपर आपको एक दीपक रख लेना है और उस दीपक में आपको कपूर रखना है और उसके अंदर आपको पांच फूलदार लौंग रखनी है और तीन हरी इलायची उसमें डाल देनी है। हरी इलायची माता लक्ष्मी को अति प्रिय है और लौंग माँ दुर्गा को अति प्रिय है। आपको उस दीपक में देखिए पांच फूलदार लौंग डालनी है और तीन हरी इलायची डालनी है। और इस प्लेट को लेकर आपको अपने घर के मेन दरवाजे पर बाहर की तरफ से इसको मतलब जला लेना है। इस दीपक को जलाकर मतलब आप जब जला रहे हैं तो ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, इस मंत्र का जाप करते हुए आपको घर के अंदर मतलब दरवाजे से अंदर आना है और पूरे घर में उसकी धूली दिखानी है, यानी उस जलते हुए कपूर को आपको पूरे घर में घुमा लेना है। दोस्तों ऐसा करने से आपके जीवन में जो भी परेशानी चल रही है, जो भी कलेश चल रहे हैं, जो भी मनमुटाव चल रहे हैं, वो अवश्य ही दूर होंगे। दोस्तों इस उपाय को आपको देखिए सूर्यास्त के बाद ही करना है, बस इसी बात का आपको ध्यान रखना है। आखिरी उपाय है दोस्तों, इस उपाय को आप शनिवार के दिन करें और रात के समय करना है आपको नौ बजे के बाद आप कभी भी इस उपाय को करें। अगर आप नौ पंद्रह पर इस उपाय को करते हैं तो बहुत ही श्रेष्ठ आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों आपको एक दीपक तैयार कर लेना है, आप घी का दीपक तैयार करें और उसमें आपको लंबी बाती लगानी है और एक फूलदार आपको लौंग लेनी है। उस लौंग को अपने हाथ में रखें। जो भी आपकी परेशानी चल रही है या धन से संबंधित चल रही है, संतान से संबंधित चल रही है या आर्थिक क्षेत्र में आपको मतलब दिक्कतें आ रही हैं, जो भी आपकी परेशानी चल रही है, एक फूलदार लौंग को अपने सीधे हाथ में रखकर मुट्ठी बंद करके आपकी जो भी परेशानी चल रही है, जो भी आपकी इच्छा है, चाहे संतान की है, धन की है, नौकरी की है, विवाह की है, जो भी इच्छा है उसको बोलकर उस फूलदार लौंग को उस दीपक में आपको डाल देना है और पीपल वृक्ष के नीचे आपको इस दीपक को जला देना है। दोस्तों ऐसा करने से आपके जीवन में जो भी परेशानी चल रही है वो अवश्य ही दूर होगी। दोस्तों ये हमने लौंग के पांच उपाय आपको बताए हैं। अगर इन उपायों को नवरात्रि के दिनों में अगर आप कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपकी जो भी परेशानी है वो तो दूर होगी और आपकी इच्छा बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय माता दी।